तो जी आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पर होने वाला है, इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक देखना। और भाई एक पेन और पेपर लेके कैलकुलेशंस भी आप अपने हिसाब से कर सकते हो, क्योंकि आज का जो टॉपिक है वो है how stock market returns tax, यानी कि स्टॉक मार्केट में हम जो भी पैसा लगाते हैं उस पर TAX की कैलकुलेशंस कैसे होती हैं। क्योंकि बहुत ज़्यादा कमेंट आते हैं इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बना दो कि सर हमको अगर एक साल में इतना प्रॉफिट हुआ तो उस पर कितना TAX देना होगा, 5 साल में इतना प्रॉफिट हुआ तो उस पर कितना TAX देना होगा। तो आज मैं डिटेल में आपको ये समझाने वाला हूँ, इसलिए पूरा एंड तक इस वीडियो को ज़रूर देख लेना। अब सबसे पहले अगर हम बात करें स्टॉक मार्केट में सोर्सेज ऑफ इनकम कौन कौन से होते हैं, तो यहाँ पर 3 सोर्स ऑफ इनकम देखने को मिलते हैं। जो फर्स्ट होता है वो होता है इंट्राडे ट्रेडिंग, जो काउंट होता है as a business income. Second होता है इन्वेस्टिंग, जो काउंट होता है एज अ कैपिटल गेन्स। और थर्ड होता है डिविडेंड, जो आता है आपका नॉर्मल TAX स्लैब के अंदर। यहाँ पर इंट्राडे ट्रेडिंग बिजनेस में काउंट होगा, इन्वेस्टिंग कैपिटल गेन में, और डिविडेंड नॉर्मल TAX स्लैब में। अब यहाँ पर अगर हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो वो रहने वाला है what is capital gain. Capital gain क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने किसी भी स्टॉक में 10,000 रुपये का इन्वेस्टमेंट किया और आपको रिटर्न मिला 20,000 का, इंक्लूडिंग your investment amount, यानी कि 10,000 रुपये जो इन्वेस्ट किया है उसको इंक्लूड करके 20,000 रुपये वापस मिला, तो आपको टोटल जो प्रॉफिट हुआ वो हुआ 10,000 का। तो यहाँ पर हम कैलकुलेट करते हैं कैपिटल गेन को। इन्वेस्टमेंट 10,000 का था, रिटर्न मिला 20,000, तो हमारा कैपिटल गेन जो हुआ वो हुआ 10,000। कैसे? Return minus investment. तो रिटर्न्स थे 20,000, उसमें हम माइनस करेंगे इन्वेस्टमेंट को, तो इन्वेस्टमेंट जो अमाउंट हमारा था 10,000 का, उसको हटाने के बाद हमारे पास बचा कैपिटल गेन 10,000 रुपीज़ का। अब कैपिटल गेन को अगर हम 10,000 रुपीज़ लेकर चल रहे हैं तो इस पर TAX कैसे कैलकुलेट होगा? TAX कैलकुलेशन से पहले दो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, उनको समझना जरूरी है। जो सबसे पहला है यहाँ पर कि कैपिटल गेन कितने टाइप के होते हैं। एक होता है शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, एक होता है long term capital gain. Short term capital gain वो होता है जहां पर हम किसी भी स्टॉक को बाय करते हैं और उसको सेल कर देते हैं 12 महीने के पीरियड से पहले पहले। यानी कि अगर हम डेट वाइज देखें, जैसे आज जो डेट है 6 अगस्त है, मैं 6 अगस्त 2022 में स्टॉक खरीद रहा हूँ और 6 अगस्त 2023 से पहले पहले मैंने उसको सेल कर दिया, तो वो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में काउंट होगा। सेम अगर मैं किसी स्टॉक को खरीद रहा हूँ और उसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर रहा हूँ, यानी कि टाइम पीरियड मेरा 12 महीने से ज़्यादा का है, जिसको मैंने आज खरीदा और उसको होल्ड किया, सेल अगर करूँगा भी तो मैं 12 महीने के बाद करूँगा, तो वो कहलाएगा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। दोनों तरीके से कैलकुलेशंस करेंगे। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में हमको कितना TAX देना है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में हमको कितना TAX देना होगा। अगर हम बात करें शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन की, तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन यानी कि जहां पर हमने 12 महीने से पहले उस स्टॉक को सेल कर दिया, उस पर हमको TAX देना होता है 15% का। वहीं अगर हम बात करें लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की, यानी 12 महीने के बाद अगर हमने उस स्टॉक को सेल किया, अगर हमारा टोटल गेन 1 लाख रुपए से कम है तो वो TAX फ्री रहेगा और 1 लाख रुपए से ज़्यादा का है तो आपको 10% TAX उस पर देना होगा। सपोज कीजिए आपने यहाँ पर कोई इन्वेस्टमेंट किया था जिसमें आपको टोटल 1,10,000 रुपए का प्रॉफिट हुआ और वो आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में अगर 1,10,000 रुपए का प्रॉफिट है तो आपका जो टैक्सेबल अमाउंट रहेगा, जो गेन रहेगा, वो 10,000 रुपये रहेगा, यानी 10,000 रुपये पे आपको 10% का TAX देना होगा। 1 लाख रुपीस तो ऑलरेडी TAX फ्री है, 1 लाख से ऊपर का जो अमाउंट है उस पर हमको TAX देना होगा और वो भी 10% का। तो दोनों चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि यहाँ पर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है तो उस पर कितना TAX है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है तो उस पर कितना TAX है। अब जो हम लेके चल रहे थे एग्जाम्पल, उसी के हिसाब से एक बार चेकआउट करते हैं। सपोज कीजिए आपने फरवरी 2022 में 100 क्वांटिटीज खरीदी किसी भी XYZ stock की 200 रुपये पर शेयर के हिसाब से, एंड आपने वो सेल कर दी जून 2022 में 400 रुपये पर शेयर के हिसाब से। तो इस पे अगर हम देखें TAX कितना बना, सबसे पहले होल्डिंग पीरियड तो जो रहा वो 12 महीने से कम का रहा, क्योंकि फरवरी में खरीदा और जून में सेल कर दिया, तो ये कहलाएगा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, जिसमें हमारा TAX एप्लीकेबल होगा 15% का। अब यहाँ पर हमने टोटल सेल करी 40,000 की, बाय हमने किया था 20,000 रुपये में, तो यहाँ पर टोटल कैपिटल गेन रहा 20,000 रुपये और 20,000 रुपये पे हमारा TAX जो एप्लीकेबल होगा वो होगा 15%, यानी कि 3,000 रुपये का। इसके अकॉर्डिंग आप कैलकुलेट कर लो आपने कितनी ट्रांजैक्शंस की हैं। अगर आप डीमैट अकाउंट चेक करोगे, प्रॉफिट एंड लॉस और ट्रेड बुक, इस तरीके से आपको वहाँ रिपोर्ट्स मिल जाएंगी। रिपोर्ट्स डाउनलोड करके आप चेक कर सकते हो आपने कितनी क्वांटिटी कितने में खरीदी, कितनी क्वांटिटी कितने में सेल करी, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में है या शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में, वो आप चेकआउट कर सकते हो और TAX अपने हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हो। अब सेम चीज़ अगर हम लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे लेके चलें, सपोज वही पर्सन फरवरी 2021 में परचेज करता है 100 क्वांटिटी XYZ share की और 200 रुपये पर शेयर के हिसाब से उसने खरीदा, बट इस बार वो सेल करता है जून 2022 में। हमने शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में खरीदारी भी फरवरी 2022 में की थी और सेल भी जून 2022 में किया था, बट अभी सिचुएशन यहाँ पर चेंज हो गई क्योंकि अब लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे कैलकुलेट कर रहे हैं, तो यहाँ पर खरीदारी की गई है फरवरी 2021 में और सेल किया गया है जून 2022 में, तो होल्डिंग पीरियड हो गया 12 महीने से ज़्यादा और यहाँ पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन बन गया। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में अगर हम देखें TAX 1 लाख रुपए से कम पर नहीं लगेगा, वो TAX फ्री है। तो सेल जो कि 40,000 की, बाय जो किया था 20,000 का, कैपिटल गेन हुआ 20,000 rupees. Tax is free as capital gain is below 1 lakh rupees. 1 lakh रुपए से कम है तो भैया यहाँ तो TAX देना ही नहीं है। सेम सिचुएशन पे अब अगर हमारा TAX एक्सीड होता है तो क्या होगा।
सपोज यहाँ पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, जहाँ पर हमको 1 लाख रुपए से कम पर TAX नहीं देना, बट अब सिचुएशन थोड़ी और चेंज हो जाती है। हमने फरवरी 2021 में ही स्टॉक खरीदे, 100 क्वांटिटी खरीदी XYZ share की 200 रुपये पर क्वांटिटी के हिसाब से, और बेच दिया जून 2022 में 4000 रुपये पर क्वांटिटी के हिसाब से। अब यहाँ पर अगर हम TAX को कैलकुलेट करें तो होल्डिंग पीरियड 12 महीने से ज़्यादा, long term capital gain tax जो एप्लीकेबल होगा 10% होगा गेन जो हुआ है हमारा उस पर। सेल हमने किया टोटल 4 लाख रुपए में, बाय किया था हमने 20,000 रुपए में। कैपिटल गेन कितना हुआ, सेल माइनस बाय, 3,80,000 रुपए। 3,80,000 रुपए में अब यहाँ पर 1 लाख रुपए तो नॉन टैक्सेबल है तो वो कम कर देंगे, बचा कितना 2,80,000 रुपए। 2,80,000 रुपए पे 10% का TAX 28,000 रुपए बनता है। Because यहाँ पर आपने 3,80,000 रुपए प्रॉफिट अर्न किया, बट 1 लाख रुपए तो नॉन टैक्सेबल है ना, तो इसलिए उसको हम पहले ही कम कर देंगे। तो 1 लाख रुपए का TAX हटा दिया, बचा अमाउंट जो उस पर हम 10% TAX पे करेंगे। तो ये है लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन की TAX की कैलकुलेशंस। अब अगर आपको डिविडेंड की और जो यहाँ पर इंट्राडे ट्रेडिंग है उस पर भी वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करके बताना, सो that मैं एक डेडिकेटेड वीडियो डिविडेंड की इनकम के ऊपर और इंट्राडे ट्रेडिंग के ऊपर जो taxes बनते हैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। फिलहाल इस वीडियो को मैं यहीं एंड करता हूं। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, जानकारी अच्छी लगी तो भाई मेक श्योर वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं जल्दी नए टॉपिक में नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और वीडियो को अगर पॉसिबल हो तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना, सो that वो भी इस चीज़ को अच्छे से समझ पाएँ।